नमस्कार दोस्तों, गणगौर का त्यौहार चल रहा है और जिस दिन गणगौर की आखिरी दिन पूजा होती है उस दिन घर घर में गुने बनाए जाते हैं और गणगौर माँ को चढ़ाए जाते हैं। तो दोस्तों, मैंने भी पिछले कुछ दिनों में कई तरह के गणगौर के गुने बनाकर तैयार किए हैं, जिसमें मैंने आटे, गुड़ और तिल से गुने बनाए हैं। उसके अलावा मैंने मैदा, चीनी और नेचुरल कलर से भी गुने बना करके तैयार किए हैं और उन पर चाशनी चढ़ाई है। और आज मैं जो गुने बनाने जा रही हूँ वो नमकीन गुने हैं। इन्हें मैं बेसन से बना करके तैयार करूँगी। तो आइए दोस्तों, देखते हैं बहुत ही सरल तरीके से हम बेसन के नमकीन गुने कैसे बना करके तैयार करते हैं। इन्हें बनाने के लिए ये मैंने दो कटोरी बेसन को छान के लिया है। ये वज़न में लगभग 250 ग्राम है। अब स्वाद के अनुसार इसमें चौथाई चौथाई चम्मच काला नमक और सफ़ेद नमक डाल दीजिए। साथ में आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और गुने को अच्छा कलर देने के लिए आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। चौथाई चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है। आधा चम्मच धनिया पाउडर है। चौथाई चम्मच हींग डाली है, इससे गुने का स्वाद बहुत अच्छा आता है। आधा चम्मच जीरा और ये आधा चम्मच मैंने अजवाइन ली है, इसे मैंने हाथ से क्रश करके डाल दिया है। और दोस्तों, ये चार पांच लौंग हैं और दस बारह काली मिर्च है, इन्हें मैंने फ्रेशली अच्छी तरह से क्रश करके डाल दिया है, इससे गुने का स्वाद बढ़ जाता है। यदि पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर एक चम्मच चाट मसाला भी डाल सकते हैं। ये मैंने एक टेबल स्पून ऑयल लिया है, इसे भी डाल दूँगी और ऑयल डालकर सभी चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिला करके तैयार कर लूँगी। देखिए, बेसन में सभी सामग्री अच्छे से मिल गई है। अब हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। दोस्तों, यहाँ ध्यान रखें, बेसन पानी बहुत कम लेता है, इसलिए एक बार में पानी ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएं और टाइट डो बना करके तैयार करें, क्योंकि गुने बनाने के लिए बेसन का टाइट डो होना बहुत ज़रूरी है। देखिए, हमने अच्छी तरह से बेसन को बाइंड कर लिया है और हमने टाइट ही इसको बनाया है। और देखिए, दो कटोरी बेसन लगाने में हमारा आधा कटोरी पानी का ही इस्तेमाल हुआ है। अब आधा चम्मच ऑयल लूँगी और बेसन के डो पे लगा करके इसे थोड़ी देर के लिए अच्छे से मसल लूँगी ताकि हमारा बेसन का डो इकसार हो जाए। देखिए, ये इकसार हो गया है। अब इसे ढक करके 15 से 20 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख दूँगी। बेसन के डो को सेट होते हुए 20 मिनट हो गए। आइए देखते हैं। देखिए, ये कितना अच्छे से सेट हुआ है।
अब हम आधा चम्मच ऑयल लेंगे और बेसन के डो पे लगा करके एक से दो मिनट के लिए अच्छी तरह से मसाज देंगे। ऐसा करने से हमारे गुने परफेक्ट बन करके तैयार होंगे। देखिए, हमारा बेसन का डो परफेक्ट बन करके तैयार है। अब तैयार डो से हम छोटे-छोटे पोर्शन कर लेंगे। देखिए इस तरीके से, और एक पोर्शन को हाथ में लेंगे और इस तरीके से हम इसके लोई बना करके तैयार कर लेंगे। हमने सभी लोइयाँ बना ली हैं। अब इनमें हल्का हल्का तेल लगाएंगे ताकि ये सूखे नहीं, ताकि हमारे गुने अच्छे से बनकर तैयार हो सकें और इन्हें ढक करके रख देंगे। अब बेलन और चकले को तेल से हल्का सा ग्रीस कर लिया है। इस पर हम तैयार डो से एक पेड़ा रखेंगे और बेलन से बिल्कुल चपाती की तरह बेल करके तैयार करेंगे। और देखिए हमने इसे पूरी तरह से बेल लिया है और देखिए इसकी थिकनेस चपाती से हल्का सा हमने इसे मोटा रखा है। अब चाकू की मदद से इसे लंबाई में इस तरीके से स्ट्रिप्स काट लेंगे और साथ में ये इस तरीके से इन स्ट्रिप्स को हम छोटा कर देंगे। एक स्ट्रिप को हाथ में लेंगे, साइड में हल्का सा पानी लगाएंगे और दूसरे सिरे को इसके ऊपर रखकर अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे। इसे अच्छे से प्रेस करके हम जोड़ेंगे ताकि फ्राई करते समय ये खुले नहीं। देखिए परफेक्ट गुना बन करके तैयार हुआ है। आइए मैं एक गुना और बना करके दिखाती हूँ। साइड में उसी तरीके से पानी लगाइए, दूसरे सिरे को ऊपर रख करके अच्छी तरह से इसे दबा करके जोड़ दीजिए। लीजिए हमारे परफेक्ट गुना बन करके तैयार हुआ है। ठीक इसी तरीके से हमने सभी besan ke gune को बना करके तैयार कर लिया है। आइए अब हम इन्हें फ्राई करते हैं। besan ke gune फ्राई करने के लिए ऑयल का मीडियम गर्म होना ज़रूरी है। हम डो का छोटा सा टुकड़ा गरम तेल में डालेंगे। देखिए धीरे से ये ऊपर आया है, इसका मतलब हमारा ऑयल मीडियम गरम है। अब हम इसमें besan ke gune डाल देंगे और एक बार में जितने कढ़ाई में आएंगे हम उसमें उतने ही गुने डालेंगे। देखिए हमने सभी गुने को कढ़ाई में डाल दिया है। अब एक चाकू की मदद से इन्हें हल्का हल्का हिलाते हुए फ्राई करेंगे और देखिए हमारे गुने को फ्राई होते हुए लगभग चार मिनट हो गए हैं और हमारे गुने परफेक्टली बन करके तैयार हैं। अब हम इन फ्राई किए हुए गुने को एक छलनी में निकाल लेंगे ताकि इनका एक्सेस ऑयल दोबारा कढ़ाई में चला जाए और हमारे गुने बिल्कुल अच्छे तैयार बन करके तैयार हों। और हम इस छलनी को एक प्लेट में रख देंगे ताकि जो भी थोड़ा बहुत ऑयल इनमें होगा वो भी निकल करके बाहर आ जाएगा। लीजिए हमारे गुने अच्छी तरह से तैयार हैं। अब हमने इन्हें प्लेट में निकाल लिया है। ठीक इसी तरीके से बाकी बचे सभी गुने को हम फ्राई करके तैयार कर लेंगे। लीजिए हमारे गुने के तीन बैच बन करके तैयार हुए हैं और देखिए हमारे गुने कितने परफेक्ट तैयार हुए हैं। तो दोस्तों मेरी बताई गई रेसिपी के अनुसार इस गणगौर के अवसर पर आप मीठे गुने के साथ बेसन के नमकीन गुने बनाइएगा और गणगौर माता को ज़रूर चढ़ाइएगा। दोस्तों आपके बेसन के नमकीन gune kaise bane उसका फीडबैक आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। रेसिपी से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टा आईडी मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद।